नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल SkyTech News के अंदर। दोस्तों, आज की इस बेसिक वीडियो के माध्यम से हम upstox के अंदर आपको चार्ट कैसे सेट करना है उसके बारे में जानने वाले। दोस्तों, बहुत बेसिक सी वीडियो जो बिल्कुल नए, जो बिल्कुल बिगनर्स है उनके लिए वीडियो है। आप अगर इसके बारे में जानते हैं तो दोस्तों वीडियो को स्किप कर सकते हैं। तो हम जो हमें रिक्वेस्ट आती है, कमेंट आते हैं, जो बिल्कुल नए व्यूवर्स होते हैं उनके लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो आइए वीडियो शुरू करें। सिंपली दोस्तों आपको अपने upstox एप्लीकेशन के अंदर मोबाइल से लॉगिन कर लेना है, चाहे आप डेस्कटॉप से भी कर सकते हैं, लेकिन हम ज़्यादातर मोबाइल यूज़र होते हैं तो हम मोबाइल से ही कर रहे हैं। तो सिंपली दोस्तों आप यहाँ से कोई भी चार्ट सिलेक्ट कर सकते हैं, चाहे आप निफ्टी, बैंक निफ्टी, जो भी चार्ट सिलेक्ट करना चाहे सिलेक्ट कर लीजिए। हम यहाँ से निफ्टी दिसंबर फ्यूचर वाला चार्ट यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। आप देखते हैं आपके सामने ये जो अभी प्लेटफॉर्म ओपन हुआ है, इसे हम चार्ट आईक्यू प्रेफरेंस कहते हैं या chart ink, sorry chart IQ या चार्ट इंक भी से कहा जाता है, जो चार्ट आपके सामने अभी दिख रहा है। तो यहाँ पे हमें बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे इसे कैंडल स्टिक में चेंज करेंगे, क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे हैं कैंडल वाला सिंबल दिख रहा है, इसे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से आप चाहे कैंडल बार, हाइकेनाशी बार, अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं। जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है उसे हम कैंडल्स में यहाँ पे चेंज करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कैंडल्स में यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो दोस्तों एक एक करके हम यहाँ पे समझते हैं। यहाँ से आप टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हैं, यहाँ से कुछ आप ड्राइंग वगैरह करना चाहे तो कर सकते हैं। तो सबसे मेन जो है हमारे लिए उसे हम चेक कर लेते हैं। हमें यहाँ से आप जो भी टाइम फ्रेम चाहे, one minute, three minute, five minute, fifteen minute, hourly और डेली, वीकली, मंथली चार्ट यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहे इसे तो फिफ्टीन मिनट ऑलरेडी है तो आप यहाँ से वन डे में इसे कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ से इजीली चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप इसे फुल स्क्रीन कर सकते हैं और यहाँ से हम फिर से बैक कर लेते हैं। और यहाँ पे सबसे मेन जो ऊपर आपको दिख रहा है दोस्तों, ये जो एफएक्स वाला ऑप्शन यानी फंक्शंस, फंक्शंस बोले तो इसके अंदर से आप कोई भी इंडिकेटर इस, इस चार्ट पे आप जो चाहे प्लॉट कर सकते हैं, चाहे मूविंग एवरेज वगैरह जो भी है। मान लीजिए हम यहाँ पे कोई भी <clears throat> मूविंग एवरेज यहाँ पे प्लॉट करना चाहे तो हम यहाँ से इसे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हुआ है लेकिन बड़ा पीरियड का था, हम टेन पीरियड का मूविंग एवरेज यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं।
और इसे डन कर लीजिए। आप देख सकते हैं रेड वाली जो लाइन है ये आपके सामने प्लॉट हो चुकी है, मूविंग एवरेज। तो इस तरह दोस्तों बहुत सारी यहाँ पे बाकी सेटिंग्स आप कर सकते हैं अपने हिसाब से या यहाँ से। और सबसे मेन आप यहाँ पे कॉर्नर में देख सकते हैं कि यहाँ से ये वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, इसे आप अगर क्लिक कर देते हैं तो ये जो चार्ट है आपका चार्ट आईक्यू वाला, ये ट्रेडिंग व्यू के अंदर चेंज हो जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू का पूरा यहाँ पे नया चार्ट प्रेफरेंस हमें दिखाई दे रहा है, जहाँ से आप यहाँ से टाइम फ्रेम सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे कैंडल स्टिक वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। एफएक्स वाला जो फंक्शन है यहाँ पे आप वही यहाँ पे क्लिक करेंगे एफएक्स पे, तो इंडिकेटर्स यहाँ से एफएक्स से ही लगा सकते हैं। यहाँ से आप जो चार्ट का टेम्पलेट लेआउट है इंडिकेटर वो आप यहाँ से सेव कर सकते हैं, उसे नाम दे सकते हैं। अगर कोई इंडिकेटर आपने यहाँ पे लगाया, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम चार्ट लगा हुआ है, ये नीचे की साइड में देख रहे हैं। और बाकी यहाँ पे आप इसे अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप चार्ट को बड़ा कर सकते हैं और पीछे फिर चार्ट आईक्यू पे भी जा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी बिल्कुल basic information about chart setting in Upstox. तो दोस्तों हमने हमारे चैनल पे और upstox के ऊपर जो भी एप्लीकेशन के अंदर इंडिकेटर्स वगैरह बेसिक सी वीडियोस बना रखी उसकी स्पेशल प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप उसको एक बार विजिट कर सकते हैं, जहाँ से आपको upstox एप्लीकेशन के अंदर क्या-क्या और फंक्शन है, क्या-क्या और इंडिकेटर्स है, टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर बहुत सारी वीडियोस है, तो उसे आप एक बार ज़रूर देख सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से दी गई जानकारी आपको जरूर अच्छी लगी। वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, जय हिंद।